हलो दोस्तों नमस्कार वेलकम टू इस एमेजिंग प्लेटफॉर्म टाप 10 क्लासिज बच्चो यहाँ पर मैं प्रज्जोल सिंग आपका केमेस्ट्री मेंटर स्वागत करता हूँ आज हम डिस्कसन करेंगे क्लास 11 का इंटुडक्शन चैप्टर बच्चो रसायन विज्ञान क क्या है और रसायन विज्ञान को मुख्य रूप से मेंली कितने भागों में हम बाड़ देते हैं तो सबसे पहले बच्चो आपका रसायन विज्ञान क्या है जैसे कि बच्चों को मारकर दिख रहा होगा तो सपोस्ट करते हैं यहाँ पर क्या है कोई मारकर है सबसे पहले मारकर को देखकर के हमारे मन में कौन सा कोश्चन आएगा सबसे पहले बच्चो हम सोच सकते हैं कि मारकर कैसे बना होगा मतलब पहला कोश्चन जो लेकर हम आये है कि मारकर कैसे बना होगा दूसरा अच्चो अब मारकर कैसे बना होगा तो ये भी थमारे मन में कोश्चन आ सकते हैं कि ये जो मारकर बना है इसमें में कौन-कौन से पदात लिये है बच्चो मतलब मारकर कैसे बना होगा कौन-कौन से पदात लिये है बच्चो मतलब आपने पदात इसके संगठन की बात कर लिया मतलब मारकर का संगठन क्या है मारकर किन-किन पदार्थों से मिलकर बनाए और बच्चो ये question थमारे मन में आ गया अगला क्या आगा बच्चो क्या हम मारकर को कही पर रख सकते हैं क्या हमें मारकर को एक सेब जिगह पर सुखे स्थान पर रखना जुरूरी है तो बहुत सारे क्यूश से इस प्रकार हमारे मन में आएंगे क्या मारकर को हम छाय में में रखे क्या मारकर को ऐसे खुला छोड़ दे धक्का निकाल कर रख दे क्या को इफ्यक्ट पड़ेगा तो यह मतलब इस यह क्या है प्रभाव डालने वाले का रख हैं अगर नहीं नमी में रखेंगे तो क्या प्रभाव पड़ेगा खुला छोड़ देंगे तो क्या प्रभाव प्रभाव डालने वाले कारकों अगरा बच्चों ठीक है यह मारकर हम जानगे कैसे बना है संगठन क्या है इसका इस पर बाहिकारकों का प्रभाव क्या है अब हमारे पारे अगला कोशन जो आएगा बच्चों वो इस मारकर हम करेंगे क्या अच्छे इस मारकर हम कुछ बना सकते है क्या इस मारकर हम यूजगा ऐसे करेंगे यह सब क्योशन आएगा मतलब मारकर से कुछ बना सकते हैं यानि मतलब मारकर ही गुर्धर्म का कोश्चन आ गया और मारकर का इसका क्या करेंगे ये सबी कोशर बच्चो हमारे मन में आएंगे तो यही क्या बच्चो ये जो हमारी जिग्यासा रही ये ही का अध्धिन क्या बच्चो रहसाल विज्ञान है आईए मारकर कैसे बना होगा मतलब बच्चो हम बात करें आपके बनाने की विधी किसकी बच्चो बनाने की विधी प्रिप्रेशन मिथड और वच्चो अगला हम बात करें मारकर किनकी पदार्थों से मिलकर बना है बच्चो मतलब मारकर का शंगठन स्रंगठन और वच्चो आपकी जो पदार्थों किस प्रकार से अर्रेंजमेंट है उनकी एटम्स उन्दिये मालहियोल मतलब सरशना कमपोजिशन अगला वच्चो प्रॉroll डालने वाले कारक इससे बाह कारकों का क्या प्रभाव पड़ेगा, मतलब यहां पर देखेंगी बाह कारक और वच्चो अगला कोस्चेण है ऋ हम इसे गुर्धर में बात करेंगी तो वच्चो यहां पर हम बात करेंगी प्रापर्टीज अब प्रापर्टीज अच्चो में लिए दो प्रकार हम देखते हैं एक फीजिकल कि भातिक गुर्धार में और एक क्या अच्छाप का रासायनिक गुर्धन फिसिकल प्रापरपरटी है कि अच्छापिस्छ अच्छाप है किमिकल प्रापरटीज अच्छाप किैमिकल और इसका क्या करेंगे तो मतलब हम बात करें बच्छों इसके उपयोग के कि यह बच्छों आए तो इसी का अध्यन क्या है मतलब मारकर क्या है एक पदात है पदात क्या होता है जो अस्थान घेरे जो अस्थान घेरता हो तो था जिसमें क्या हो द्रवेमार तो था कि जिसमें कि द्रवेमान हो पतलब पदात की सरजना संगठिम बनाने की विधिये और बच्छों गुर्धन में बायकारक का प्रभाव और उपयोग आधिकाध्यन क्या खालाता है रशान विज्ञान क्या खालाता है तो गर चिसका डिपीशाल लिखना चाहें तुम क्या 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 क्य हुआ है शंगठन कि बनाने की विदि कि गुर्धर्म बायकारको का प्रभाव है और उपयोग आधिका अधियन में प्रचों क्या क्लाता है सार्मिज्ञान क्लाता है बतल जो डिफिनिशन निकल क्या है रशान विज्ञान क्या था अग्यान उठीट अगक्य है रशान विज्ञान को बच्चों इंग्लीस में क्या कुछ समय पहले छो इतना प्राचीन नाम था अ can कीमिया थे क्यों स्टार्टिंग में कर होने के कारण और लोग कीमिया कहते थे इस्टार्ट कर में जो उत्पत्य हुई है बच्चों एक्कला के रूप में अर्चार यह इतना तेजी के से पूरे व्यու्प में फैल कि इसके उपयोगिता जब अजस्त रही और यह हमारे द्यानिक लाइब को रोज मर्रा की जिन्दिगी को बहुत ज्यादा प्रभाववित करता था तो यह एक कला ही नहरा करके यह क्या बन गया आपका विक्यान बन गया और आज की समय में आप कि जो कपड़े पैने वहां से लेकरके जो अपने सैंडल जूता और जो अपने बावम में अप्तिय लगाते वहां तक पुरी किसी की देन है तो बच्चों तो कमिस्टी सब्ध कित्पति किसी होई बच्चों क्यमिस्ट्री सब्द की उत्पत्ति कमिस्ट्री सब्द की उत्पत्ति कीमिया सब्द से हुई है जिसका अर्थे काला जिसका अर्थे काला क्योंकि मिस्ट्देश की मिट्टी काली है कि इसलिए उसे लोग की मिया कहते हैं इसलिए उसे लोग क्या गदर्चों की मिया क्याते हैं इतना सब्द मैं और हमें देखा बच्चों की कमिस्ट्री की उत्पत्ति कमिस्ट्री की एक कला के रूप में हुए थी अ लेकिन इसकी उपयोगिता को देखते हुए लेकिन इसकी उपयोगिता को देखते हुए वरन आज हम इसका ध्यन विज्ञार के अंतरगत है अर्थात यह विज्ञार है यह क्या बच्चों आपका एक विज्ञार है आप सबसे पहलें डिसकसन करेंगे डिपनीशन रसायन विज्ञार की परिभासा क्या हो सकती है बच्चों सबसे पहलें विज्ञार के आपको डिफनीशन अब अर्थात्त परिभास तो रसायन विज्ञार क्या आप अब च्चों रसायन विज्ञार कि आप तरसान विज्ञान विज्ञान की वा साखा है विज्ञान की वा है साखा है जिसके अंतर्गत पदार्थों की सरशना संगठन बनाने की विधी बाय कारको का प्रभाव बाय कारको का प्रभाव गोड़ धर में तो था उपियोग था उपियोग आदिका अध्यन करते हैं तो क्या बच्चों आपकी रसायन विज्ञान रहें? कि रसायन विज्ञान क्या है? रसायन विज्ञान बच्चों क्या पढ़ते हैं? अब हम आपका देखेंगे कि रसायन विज्ञान के बच्चों कितने भागों बाठा गया है? आईए उसको जाने मतलब बच्चों रसायन विज्ञान के भाग अब बच्चों रसायन विज्ञान की भाग क्या क्या है? आपको जैसे पता है वर्तमान में ग्याद कूल तत्तों की संका कितनी है? एकसो अठारा है जिसमें से बच्चों ग्याद कूल तत्तों बच्चों कितना है? एकसो अठारा है जिसमें से बच्चों लगभग नब्बे तत्त्त यह बच्चो प्रक्रती में पाये जाते हैं किसे पाये जाते हैं प्रक्रती में पाये जाते हैं और बचे विए एलीमेंट बच्चो जो आंब तो चलेगे एक एंस ओ थारा हैं मतलब 98 बच्चो और मैं जुआ ऐस के Innistchn disrupted मैं यह ये कृत्ति नुरू से बच्चो क्या करें बनाएगे हैं इन्हें बच्चो क्या करता मानो संसलेशित करके बनाता है तो ये तेरी आपके कितने दद्दो ग्यात हैं और कितने द्द्दो आपके निशे में पाये जाते हैं और कितने रत्व मानो निर्मित है बच्चों और इसमें से अगर हम बच्चों आपका देखें अगर इसके आधार पे हम क्लासिफिकेशन करें रसायन विज्ञान का बटवार करें तो आपको बेनली बच्चों तीन कमिश्णिकल के आती है पहला इसे बच्चों एक ऐसा को आप जानते कार्बन का उपर मारक मांग कितना था बच्चों चाही वह अकेले ही दस मेलियन लगभग दस मेलियन कंपाउंड बनाता है अकीला कार्मन दस म्यलियन कंपाउंड बनाता है इसलिए लस्टान ग्योंद्यों Carbon का अध्यान Carbon का अध्यान है उसकी योगी को का अध्यान हम जरूर करेंगे तो Carbon और उसकी योगी को का अध्यान अलग कर दिया बच्चो जिसको हमने क्या कार्बनिक रसायन अर्गैनिक कमिस्टी और अगला क्या है बच्चों आप कितने दर्थ आपके बचे एक तुम्ने अलक कर लिया एक सोठाला तत्तु है बच्चों कितने तत्तों बच्चों आपके एक सब्सक्राइए बच्चों आपके एक सब्सक्राइए ख्लातक आपका अकार्बनिक रसायन कहलाता है ये तो चो कार्बनिक रहे और अकार्बनिक रहे और बच्चो अब ये रसायनिक अपक्रियाएं जो देंगे रसायनिक अपक्रियाओं का अध्यन इनके नियम और सिधांदों का अध्यन क्या गालाताथा बच्छों बहुत की कमश्टी कहलाता है मतलब अब आपकी इनसे एथको इनसेistorलेटड के आगे बच्छ नीयम और सिधान्त चाय आपके आर्गैनिक की हो चाय इनार्गैनिक की हो इनके नीयम और सिधान जो होंगे उसका अध्यन कमिश्ट्री कामिश्ट्री कहला है, बहुत की रसायन कहलाए है, पीजिma कल कर दो सब्सक्टिड का अर्फिश्टिक वूब symbolism है, इससे मिश्ट्री में ञाया सिगा आर्गैनिक कमिस्टी इसको च्छम क्य Baker आपकी इन और गनिक कमिस्टी काते हैंfold इसके लौन बच्चो आपका इनलियेटकन मैंस्टी होसकता है इनृस्ट्रियल कमिस्टी हो Erst स Detroit कामस्टी हो सकता है और बहुत सारे पार्ट बच्छों हो सकते हैं लेकिन दे के अ के यह निए अब लहर्वर कार्बनिंग के विख्यो बहुत की कमस्टी किलेंटी की यह पर बनि अध्याने आपको करना है इन ही टीन के omega आपको क़ा करना है जाना इन्ही तीन के बारे में बच्चो पूरे के पूरे कमश्टि में आपको अध्यन करना है तो अब हम यहां पर थीन कब थी हुई, पहली कमश्टि बच्चों में सिद्री दे देते हैं आप कार्मानिक रसायन के दूसरा चो अब और तीसत्रा बच्चों क्या अपका भौधाओं की रसायन है कि और यहां पर बइस algu-a app कोgemरie करते हैं तब तक के लिए बच्चों जय हिन जय भारत मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में